नमस्कार, मेरा नाम अनंता कवुलकार है, मैं बायोट्र प्रोपेशन एक ब्रूटीशन हूँ एक सोशल वर्कत भी हूँ मैं आज आपको एक कहानी बताने वाला दूँ एक आदमी ना गुजरा चलानी के लिए मेले में गुबारे बेशता था और बहुत सारे जब गुबारे वो बेशता था, उसे उसका घर चलता था जब उसकी बिक्री कम हो जाती थी, तब वो उसमें का एक रंगीन गुबारा हवा में छोड़ देता था और उसकी बिक्री वापस बढ़ जाती थी वो ऐसा हर रोज करता था, जब भी उसकी बिक्री कम हो जाती थी एक गुबारा हवा में छोड़ देता था ऐसे करते करते उसका रोजाना घर का गुजारा अच्छे से हो जाता था एक दिन जब उसने गुबारा उपर छोड़ा तो उसने बाजी में उसके जाकेट को कोई तो खीच रहा है ऐसे जब उसने देखा पूड के पीछे मूड के देखा तो एक छोटा बच्चा था एक बच्चे ने उसको बहुत अच्छा सवाल बूचा क्या काले रंग का गुबारा होँ में ओड सकता है तो उस वक्ट ओ गुबारे वाले के दिल को बहुत बात छुली तो उसने ओ बच्चे को बहुत अच्छा से बोला कि बेटा गुबारा जो है ना अपने रंग की वज़े से नहीं उड़ता उसमें जो चीज होती है उसकी वज़े से उड़ता है तो उसमें जो हवा होती है उसके वज़े से वो गुबारा हवा में उड़ता है तो वो बात जब उसका बोलने का एक मतलब था कि अपने अंदर में जो चीज होती है उसके वज़े से आदमी का बड़ापन होता है जो कि ना की उपर दिखावे से होता है दिखावे से कभी आदमी बड़ा नहीं होता आपकी अंदर की चीज लोगों आपको बड़ा बनाती है अपना नजरिया बदलो और जिवन बदलो थैंक यू